आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि गैजेट्स रिव्यू साइट कैसे बनाते हैं, इसी के बारे में आज हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो दोस्त आप इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम रंजन कुमार है और आप देख रहे हैं URU Web। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्त आप गैजेट्स रिव्यू साइट का डेमो देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे दोस्त आप जो देख पा रहे हैं मेरे स्क्रीन पे एक वेबसाइट ओपन हो रखी है। इसी तरह का मैं दोस्त आपको बताने वाला हूँ कि इस तरह की वेबसाइट हम लोग कैसे बनाएंगे। यहाँ पे इसका पूरा इंटरफेस आप देख लीजिए। यहाँ पे कुछ इस तरह से यहाँ पे सेक्शन बन के आते हैं और यहाँ पे पूरा जो इसका होम पेज का जो डिजाइन है बहुत ही अट्रैक्टिव है। अगर आप फुटर सेक्शन देखेंगे तो उसका भी डिजाइन बहुत ही अट्रैक्टिव होने वाला है। जैसे कि दोस्त आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो कुछ इस तरह से आपका जो वेबसाइट होगा उसका डिजाइन कुछ इस तरह से होने वाला है। तो यहाँ पे किसी एक पोस्ट को मैं ओपन करके दिखाता हूँ कि यहाँ पे किस तरह से हम लोगों का जो ब्लॉग सेक्शन होगा वो किस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पे जो ब्लॉग सेक्शन है यहाँ पे ओपन हो चुका है। जैसे दोस्त आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे आपका ब्लॉग सेक्शन बहुत ही अट्रैक्टिव होने वाला है। और यहाँ पे आपका जो यहाँ पे रिव्यू सेक्शन भी आ जाता है, रेटिंग सेक्शन भी आ जाता है। और साथ में दोस्त अगर आप नीचे में देखेंगे तो यहाँ पे मोबाइल का जो भी गैजेट्स का आप यहाँ पे रिव्यू डालेंगे तो कुछ इस तरह से आप एफिलिएट लिंक भी डाल सकते हैं यहाँ पे। और भी यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिलेगा जो कि दोस्त आप देखेंगे तो यहाँ पे रिलेटेड पोस्ट शो हो जाता है और लास्ट में यहाँ पे फुटर सेक्शन आ जाता है। तो दोस्त अगर आप भी चाहते हैं कुछ इस तरह की वेबसाइट बनाना तो दोस्त आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब इस तरह की वेबसाइट बनाने के लिए दोस्त अपने को दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। पहला होता है डोमेन नेम। जिस भी नाम से आप अपना वेबसाइट बनाएंगे उस नाम को ऑनलाइन रजिस्टर्ड करना पड़ता है। उसके बाद दोस्त अपने को एक ऑनलाइन होस्टिंग बाय करना पड़ता है। जो भी आपका कंटेंट होगा, जो भी इमेज होगा, उसे ऑनलाइन स्टोर करने के लिए दोस्त अपने को एक होस्टिंग बाय करना पड़ेगा। तो अगर दोस्त आप गूगल पे सर्च मारेंगे ऑनलाइन होस्टिंग तो बहुत सारी ऐसी कंपनी आ जाएगी जहां से दोस्त आप होस्टिंग बाय कर सकते हैं और साथ में आपको डोमेन नेम भी फ्री में मिल जाएगा। अगर दोस्त मेरा आप रिकमेंडेशन चाहेंगे तो दोस्त मैं आपको बताऊंगा कि आप hostinger.in के साइट पे आ जाइए। यहाँ पे hostinger.in के साइट पे आप आएंगे तो दोस्त आप यहाँ पे देखेंगे कि जो ट्रस्ट पायलट पे इनका रेटिंग जो है 24,599 रेटिंग है, 4.6 का रेटिंग है। गूगल पे 4.8 का रेटिंग है, होस्ट एडवाइस पे 4.6 का है, WP beginner पे 4.7 का है। यहाँ पे आपको बहुत ही बेहतरीन सर्विस मिलने वाला है और साथ में जो सपोर्ट मिलता है 24 घंटा आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। तो इनका जो प्लान अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रीमियम प्लान मिल जाता है आपको 149 रुपये पर मंथ के हिसाब से। और साथ में दोस्त अगर आप इस प्रीमियम प्लान को बाय करते हैं तो दोस्त आपको क्या है कि यहाँ पे 100 वेबसाइट होस्ट करने को मिल जाता है। मान लीजिए कि फ्यूचर में चल के एक दो और भी वेबसाइट अगर आप बनाते हैं तो दोस्त आपको अलग से कोई भी आपको होस्टिंग बाय करने की जरूरत नहीं है, इसी होस्टिंग पे और उस वेबसाइट को आप होस्ट कर पाएंगे। साथ में आपको यहाँ पे 100 GB SSD मिल जाता है और यहाँ पे अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाता है और साथ में यहाँ पे फ्री में डोमेन नेम भी मिल जाता है, जो कि जिस भी नाम से आप बाय करेंगे डोमेन नेम यहाँ पे आपको फ्री में मिल जाता है। तो दोस्त अगर आप इस होस्टिंग को बाय करना चाहते हैं तो दोस्त मैं आपको देने वाला हूँ 20% का एडिशनल डिस्काउंट कूपन, जिससे आपको बहुत ज्यादा बचत हो जाएगा। तो दोस्त अगर आप चाहते हैं 20% का एडिशनल डिस्काउंट के लिए तो आपको क्या करना है कि जो आप वीडियो देख रहे हैं ना, आपको वीडियो के नीचे आना है और आप यहाँ पे देखेंगे get instant 20% discount on hosting, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है और आपको इस लिंक पे क्लिक करने से क्या होगा कि दोस्त यहाँ पे ऑटो अप्लाई 20% का डिस्काउंट हो जाता है। यहाँ पे आपको कोई भी कूपन कोड डालने की जरूरत नहीं होती है। यहाँ पे आपको जो भी प्लान बाय करना है, मान लीजिए कि दोस्त अगर आपको यहाँ पे प्रीमियम प्लान ही बाय करना है तो यहाँ पे सिर्फ आपको ऐड टू कार्ट करना है और यहाँ पे कोई भी आपको कूपन कोड डालने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे ऑटो डिस्काउंट हो जाएगा आपको दोस्त। अब यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक किया है तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे जो 149 वाला प्लान था वो 119 का हो चुका है। और यहाँ पे नीचे में आएंगे तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे 20% का जो एडिशनल डिस्काउंट था यहाँ पे अप्लाई हो चुका है और यहाँ पे आपको 1029 रुपये का यहाँ पर डिस्काउंट हो चुका है। ये जो होस्टिंग है 4 साल के लिए, साथ में इसके साथ डोमेन नेम भी फ्री में मिलता है। अगर दोस्त आपका बजट कम है तो दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे 1 ईयर वाला आपको होस्टिंग बाय कर लेना है। इसके साथ भी आपको एक डोमेन नेम फ्री में मिल जाता है। अब आप दोस्त यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे भी 20% का एडिशनल डिस्काउंट कूपन अप्लाई हो चुका है, जो कि आपको टोटल प्राइस जो पड़ता है 2707 रुपये में आपको 1 ईयर का होस्टिंग मिल जाता है। साथ में दोस्त आपको एक डोमेन नेम भी 1000 रुपये का फ्री में मिल जाता है। तो दोस्त आप इस प्लान को बाय कर लीजिएगा और बाय करने के बाद दोस्त आपको क्या करना होता है कि एक डोमेन नेम को क्लेम करना होता है। क्लेम कर लीजिए और उस पर wordpress को इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद दोस्त चलते हैं अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में। यहाँ पे अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में आने के बाद दोस्त अपने को क्या करना है कि अगर आप फर्स्ट टाइम wordpress इंस्टॉल कर रहे हैं तो दोस्त आपको सेटिंग करना पड़ेगा। सेटिंग पे आना है और यहाँ पे जनरल सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अगर आप जनरल सेटिंग्स पे आइएगा तो यहाँ पे आपको टाइटल और टैगलाइन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि दोस्त आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ तो दोस्त आप यहाँ पे टाइटल और टैगलाइन डाल लीजिए। उसके बाद दोस्त आप यहाँ पे आना है आपको टाइम जोन पे और यहाँ पे आपको कोलकाता सेलेक्ट कर लेना है एशिया के अंदर। और कोलकाता सेलेक्ट करने के बाद दोस्त अगर आप चाहते हैं यहाँ पे टाइम फॉर्मेट चेंज करना तो चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे परमालिंक्स पे क्लिक कर देना है। परमालिंक्स पे क्लिक करने के बाद दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे पोस्ट नेम पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। अब इतना करने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि अपनी वेबसाइट का होम पेज को एक बार विजिट कर लेंगे और चेक कर लेंगे कि हम लोगों का जो वेबसाइट का होम पेज है वह किस तरह से दिख रहा है। तो दोस्तों अभी आप देखेंगे कुछ इस तरह से मेरा होम पेज दिख रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि कुछ इस तरह का होम पेज हम लोग कैसे डिजाइन करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों अपने को एक थीम इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिस थीम का नाम है फॉक्सेस। इस थीम को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, themeraja.com की वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फॉक्सेस। तो फॉक्सेस आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे ये फॉक्सेस थीम आ जाएगा, इसको ओपन कर लेना है। और यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे इस थीम का जो प्राइस है यहाँ पे मात्र आपको 149 रुपए में मिल जाता है, जो कि जीपीए लाइसेंस के साथ मिलता है। तो दोस्त आपको यहाँ से इस थीम को बाय कर लेना है और यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अब इस थीम को डाउनलोड करने के बाद दोस्त हम लोग चलेंगे अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में। अगर दोस्त आपको कोई भी जीपीए लाइसेंस के थीम और प्लगइन बाय करना है तो दोस्त आप यहाँ पे themeraja.com की वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। चलिए अपने wordpress के डैशबोर्ड में आते हैं और यहाँ पे हम लोग करेंगे थीम को इंस्टॉल करना है। themeraja.com की वेबसाइट पे आने के बाद दोस्त अपने को क्या करना है कि यहाँ पे फॉक्सेस सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे अगर आप फॉक्सेस सर्च करेंगे तो यहाँ पे दोस्त आपको ये थीम मिल जाएगा। तो यहाँ पे इस थीम को ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आपको जो थीम है मात्र 149 रुपए में जीपीए लाइसेंस में मिल जाता है और यहाँ पे कोई भी आपको लाइसेंस की नहीं मिलता है। अगर आपको लाइसेंस की चाहिए तो दोस्त आप themeforest.net से आप बाय कर सकते हैं, वहाँ पे आपको लाइसेंस की मिलेगा। यहाँ से अगर बाय करेंगे तो यहाँ पे आपको प्री एक्टिवेटेड थीम मिलता है जो कि जीपी लाइसेंस में होता है। और दोस्तों अगर आपको कोई और थीम और प्लगइन बाय करना है तो दोस्तों आप यहाँ से कर सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस में आपको यहाँ पे कोई भी थीम और प्लगइन मिल जाता है। तो यहाँ से बाय कर लीजिए और यहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों अपने चलते हैं अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में और यहाँ पे करेंगे हम लोग अपीयरेंस पे क्लिक और यहाँ पे थीम्स पे क्लिक कर देंगे। थीम्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अपने को क्या करना है कि यहाँ पे ऐड न्यू थीम पे क्लिक कर देना है। अपलोड थीम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक कर देंगे। themeraja.com से जो आप जी फाइल डाउनलोड करेंगे कुछ इस तरह से होगा। तो इसको क्या करना है कि इस पर राइट क्लिक करना है और इसको हम लोग कर लेंगे एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करने के बाद दोस्त इस तरह के यहाँ पे फोल्डर बन के आ जाएगा। तो इस फोल्डर को हम लोग ओपन करेंगे और फिर से यहाँ पे हम लोग ओपन करेंगे और यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे 3 फोल्डर है और 2 फाइल है। तो यहाँ पे जी फाइल जो है मेन वाला जो थीम है foxes.zip, तो इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे और इसे हम लोग यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। अब यहाँ पे हम लोग एक्टिवेट पे क्लिक कर देते हैं। अब इसके बाद दोस्त यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो भी रिक्वायर्ड प्लगइन है ना, इस सारे प्लगइन्स को इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्त हम क्या करेंगे कि इन सारे प्लगइन्स को इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक करके यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ पे सारे प्लगइन्स एक्टिवेट हो चुके हैं। तो दोस्त अपने को क्या करना है कि एक बार यहाँ पे रिफ्रेश कर देना है ताकि यहाँ पे जो भी प्लगइन्स और थीम एक्टिवेट हम लोगों ने किया है तो उसका यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑप्शन शो हो चुका है। अब यहाँ पे welcome to foxes आ चुका है और यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे कि ये जो फॉक्सेस वाला जो थीम है यहाँ पे प्री एक्टिवेटेड है। यहाँ पे आपको कोई भी लाइसेंस की डालने की जरूरत नहीं है। अब दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे डेमो इंपोर्टर पे क्लिक कर देना है। डेमो इंपोर्टर पे क्लिक करने के बाद दोस्त अपने को नीचे आना है और यहाँ पे नीचे में आइएगा तो दोस्त आप देखेंगे कि बहुत सारे यहाँ पे प्री डिजाइन टेम्पलेट पड़ा हुआ है, जो भी आपको पसंद है तो दोस्त आप उसको यूज कर सकते हैं। अब दोस्त मैं यहाँ पे जो डेमो दिखाया था एंड्रॉइड हब के नाम से है। अब इसको क्या करना है कि इंपोर्ट ऑल डेमो पे क्लिक करना है और यहाँ पे इंपोर्ट डेमो पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुका है जो कि अभी 0% हुआ है। तो यहाँ पे 100% जब तक हो रहा है तब तक हम लोग वेट करेंगे। उसके बाद दोस्त हम लोग आगे का प्रोसेस देखेंगे। यहाँ पे जो डेमो है कंप्लीट इंपोर्ट हो चुका है। तो दोस्त हम लोग क्या करेंगे कि एक बार अपने वेबसाइट के होम पेज पे चलेंगे और चेक करेंगे कि हम लोगों का जो वेबसाइट का होम पेज है यहाँ पे उसके अंदर कोई चेंजेस आया है कि नहीं आया है। अब यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे कि ये अपनी वेबसाइट के होम पेज में चेंजेस आ चुका है और यहाँ पे पूरे डिजाइन चेंज हो चुका है। तो एक बार हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में आना है और यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पे रीडिंग्स पे क्लिक कर देना है। रीडिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे स्टैटिक पेज पे आना है और यहाँ पे होम पेज पे आना है और यहाँ पे एंड्रॉयड हब होम पेज जो 3 है ना इसे हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्त हम लोग अपने वेबसाइट का जो होम पेज है उसे एक बार फिर से हम लोग यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। अब यहाँ पे रिफ्रेश करने के बाद दोस्त आप देखेंगे कि इसके अंदर चेंजेस आ चुका है। अब जैसे मैंने यहाँ पे डेमो दिखाया था सेम उस तरह का यहाँ पे हो चुका है। अब इसके अंदर मान लीजिए कोई भी आपको कस्टमाइजेशन करना है तो उसके लिए दोस्त आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्त मैं आपको बता दूं कि इसके यहाँ पे मेन्यू को हम लोग कैसे ऐड करते हैं। यहाँ पे जो भी हम लोगों के हेडर के अंदर मेन्यू होते हैं, यहाँ पे जो हेडर के अंदर मेन्यू है इसे हम लोग ऐड कैसे करते हैं। तो इसको ऐड करने के लिए दोस्त अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में आना है और यहाँ पे अपीयरेंस पे आना है और यहाँ पे मेन्यू वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। मेन्यू वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्त आप देखेंगे कि बहुत सारे यहाँ पे मेनू बने होंगे या तो नहीं भी बने होंगे। तो यहाँ पे अगर बने हैं तो दोस्त यहाँ पे देखेंगे फुटर मेन्यू के नाम से जो मेनू है ना इसके अंदर जो भी आप चेंजेस करेंगे, जो भी मैं यहाँ पे मेनू को ऐड करेंगे, मान लीजिए कि मैं कोई एक पेज को या किसी भी तरह के चीज़ को मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, पेज या कैटेगरी या जो भी है, तो यहाँ पे मैंने एक कैटेगरी को ऐड कर दिया और पेज को ऐड कर दिया और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पे क्या होगा कि हमारे फुटर के अंदर जो भी मेनू लगा होगा ना, फुटर मेनू, वहाँ पे ये शो होना शुरू हो जाएगा। मान लीजिए कि यहाँ पे जो हम लोगों का मेन मेन्यू है, यहाँ पे मेन मेन्यू को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे जो भी हेडर के अंदर हम लोगों को मेन्यू को ऐड करना है, तो इसके लिए दोस्तों हम यहाँ पे मेन मेन्यू के अंदर हम लोग ऐड करेंगे। अब यहाँ पे जो भी चीज़ें ऐड है तो यहाँ पे आप इसको रिमूव करना है, डिलीट करना है, तो दोस्तों आप उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। यहाँ से आप रिमूव भी कर सकते हैं। जो भी मेनू को आपको रिमूव करना हो आप उसको यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। यहाँ से रिमूव करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी चीज़ें ऐड करना हो तो यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे ऐड मेनू पे क्लिक कर दीजिए। मान लीजिए कोई कस्टम में आपको मेनू ऐड करना है तो यहाँ पे आप कस्टम लिंक पे आप आ जाइए और यहाँ पे मान लीजिए कि मैं ये वाला लिंक देना चाहता हूँ और यहाँ पे आप लिंक को डाल दीजिए और यहाँ पे उसका नाम डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पे होम डाल देता हूँ या जो भी आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया, कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे ऐड कर दिया और यहाँ पे सेव मेनू पे क्लिक कर दिया है। तो दोस्त आप इस तरह से अपनी वेबसाइट के अंदर कोई किसी भी टाइप का मेनू को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अपनी वेबसाइट के अंदर कोई भी चेंजेस करना है तो उसको चेंजेस करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे थीम ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे थीम ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। थीम ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे लोगो सेक्शन आता है, यहाँ पे हेडर सेक्शन आता है, यहाँ पे साइड बार आता है, फुटर आता है, यहाँ पे थीम डिजाइन आता है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आता है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे पूरा नीचे तक आप देखेंगे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब यहाँ पे जिस भी ऑप्शन को आपको यूज करना चाहते हैं आप उसे कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मैं यहाँ पे लोगो से शुरुआत करता हूँ और यहाँ पे मेरे को लोगो को चेंज करना है, तो लोगो यहाँ पे हम लोग चेंज कर सकते हैं लोगो पे क्लिक करने के बाद। अब यहाँ पे लोगो पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आप लोगो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। अपलोड लोगो पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपकी साइट पे कोई अगर लोगो अपलोड है या आप अपने कंप्यूटर से या जहाँ पे भी आप लोगो रखें वहाँ से आप यहाँ पे अपलोड करके यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे जितने सारे लोगो हैं यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोगो दिए गए हैं, जो कि डार्क मोड में कौन सा लोगो ओपन होगा और यहाँ पे रेटिना लोगो कौन सा होगा, यहाँ पे डार्क मोड रेटिना लोगो कौन सा होगा। तो यहाँ पे सारे लोगों को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लोगो ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे लोगो ऐड करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे मोबाइल लोगोस भी है और यहाँ पे ट्रांसपेरेंट लोगो भी है, तो यहाँ पे जो भी आप लोगो चेंज करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए और चेंज कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे हेडर का सेक्शन आता है और यहाँ पे हेडर के अंदर आप देखेंगे कि हेडर स्टाइल यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप इस हेडर स्टाइल को आप चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन दिया गया है, जो कि यहाँ पे स्टाइल 1 दिया गया है, स्टाइल 2 है और यहाँ पे अभी जो सिलेक्टेड है यूज रूबी टेम्पलेट्स यहाँ पे सिलेक्टेड है। अगर आप चेंज करेंगे तो ये आपका जो हेडर है ना ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ से आपको अगर मान लीजिए कि इस हेडर को चेंज करना है तो आप वहाँ से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस दिए गए हैं, जो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे फॉर हेडर 1 2 3, हेडर 4। तो कुछ इस तरह से इसके अंदर जो भी आपको चेंजेस करना है, यहाँ पे मान लीजिए कि मोर मेनू बटन अगर आप इनेबल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इनेबल कर लीजिए। और यहाँ पे सोशल शेयरिंग का बटन अगर आप इनेबल करना चाहते हैं तो उसे भी आप इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों आप अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि अलर्ट बार है और यहाँ पे नोटिफिकेशन बार है, यहाँ पे साइनिंग का ऑप्शन जो आता है वो वाला बटन है यहाँ पे, और हेडर सर्च है। तो जो भी चीज़ें आप लगाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, उस पर क्लिक करना है और वहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी साइड बार है तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे शो हो रहा है और यहाँ पे जो भी चीज़ें आपको चेंज करना है आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे फुटर पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि फुटर के अंदर जो भी टेम्पलेट्स यूज हुआ होगा यहाँ पे टेम्पलेट्स आपको दिखेगा। अब यहाँ पे जो भी चीज़ें आप ऐड करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे SEO optimise मिल जाता है। अब इसके अंदर मान लीजिए इस पे क्लिक किया और यहाँ पे जो भी आपको इनेबल डिसेबल करना है तो आप कर सकते हैं। और यहाँ पे आर्टिकल्स है तो यहाँ पे अगर आप कुछ और देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, न्यूज आर्टिकल देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। और साथ में दोस्त आप अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि डार्क मोड है और यहाँ पे प्राइवेसी नोटिस है, यहाँ पे पॉपअप न्यूज़ लेटर जो आता है तो यहाँ से आप पॉपअप न्यूज़ लेटर को चेंज कर सकते हैं। साथ में और भी आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाता है जो कि सोशल प्रोफाइल आ जाता है। इस सोशल प्रोफाइल पे आप देखेंगे कि यहाँ पे फेसबुक का आपका आईडी डालना होगा, यहाँ पे ट्विटर का आईडी डालना होगा, यहाँ पे यूट्यूब का आईडी डालना होगा। जो भी आपके पास आईडी है उसे डाल सकते हैं। गूगल न्यूज़ का अगर आपके पास अप्रूवल है तो उसका भी लिंक आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डाल के आप यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्त अगर आप देखेंगे यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन है, सिंगल पेज का डिजाइन है और यहाँ पे सिंगल पोस्ट का डिजाइन है। तो अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो उसमें कर सकते हैं। यहाँ से दोस्त आप एक्सपेरिमेंट कर लेना, जो भी आपको रखना हो आप रख सकते हैं। उसके बाद दोस्त आपको आ जाना है होम पेज पे और यहाँ पे अगर होम पेज के अंदर जो भी चीज़ें चेंज करना है, एडिट करना है, तो उसके लिए दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे एडिट विथ एलिमेंटर पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे एडिट विथ एलिमेंटर पे आप क्लिक करेंगे तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको एडिट करने का ऑप्शन आ चुका है। तो अब यहाँ पे जिस भी सेक्शन के अंदर आपको एडिट करना हो तो दोस्त आपको यहाँ पे एडिट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्वेरी सेटिंग्स आता है। तो यहाँ पे देखेंगे कि कैटेगरी फिल्टर है, तो यहाँ पे मतलब ऑल कैटेगरी का डेटा यहाँ पे शो हो रहा है। अगर दोस्त आप किसी सिंगल कैटेगरी का डेटा शो कराना चाहते हैं तो आप करा सकते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। और भी यहाँ पे बहुत सारे आपको सेटिंग्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे शॉर्ट ऑर्डर है जो कि रैंडम है, और नंबर ऑफ पोस्ट आप देखेंगे तो यहाँ पे 1 दिया गया है। मान लीजिए अगर आप 2 कर देंगे यहाँ पे तो इसके अंदर इस बॉक्स के अंदर यहाँ पे 2 पोस्ट शो होगा। जैसे दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे एक नीचे आ गया एक ऊपर आ गया, अगर आप यहाँ पे 3 कर देंगे तो एक और इसके नीचे आ जाएगा। तो दोस्त आप इस तरह से यहाँ पे आप अपना पोस्ट का सेटिंग कर सकते हैं। साथ में दोस्त आप देखेंगे इस बगल वाले जो यहाँ पे सेक्शन है इसके अंदर भी यहाँ पे 2 पोस्ट शो कराए जा रहे हैं। आप नीचे में देखेंगे कि यहाँ पे 2 पोस्ट है, अगर आप यहाँ पे बढ़ा देंगे तो और बढ़ जाएगा। और साथ में दोस्त अगर आप चाहेंगे कि यहाँ पे स्टाइल के अंदर कोई चेंजेस करना तो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे फीचर इमेज का सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं। साथ में अगर आप यहाँ पे एंट्री कैटेगरी का ऑप्शन है जो कि बैकग्राउंड 4 यूज हुआ है, यहाँ पे मान लीजिए अगर आप 2 आप यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आपका कैटेगरी का जो बैकग्राउंड में कलर है चेंज हो गया है। और साथ में दोस्त अगर आप यहाँ पे 2 कर देंगे वो या 1 कर देंगे या 5 कर देंगे, जो भी चीज़ें आप यहाँ से करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर फुल आप कस्टमाइज कर पाएंगे।
और साथ में दोस्त आपको यहाँ पे पोस्ट का टाइटल मिल जाता है, जो कि पोस्ट का जो टाइटल का साइज है ना आप उसको चेंज कर सकते हैं, उसका फॉन्ट फैमिली भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एंट्री मेटा है, जो कि एंट्री मेटा के अंदर आपको यहाँ पे ऑथर का नाम, यहाँ पे डेट जो शो हो रहा है इसके अंदर मिलेगा। और भी दोस्त अगर आप इसके अंदर कोई लेआउट्स को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे वन कलम में के अंदर यहाँ पे जो पोस्ट शो कराया जा रहा है, आप मान लीजिए कि यहाँ पे लेआउट्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे 2 कॉलम्स में कर देंगे तो यहाँ पे 2 कॉलम्स में यहाँ पे पोस्ट शो होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉक्स बन चुका है, लेकिन यहाँ पे दोस्त हम लोग एक ही पोस्ट शो करा रहे हैं। और भी दोस्त मान लीजिए कि यहाँ पे जो दिया गया है, यहाँ पे डिस्काउंट बाई अमेजन का यहाँ पे लिंक दिया गया है, तो यहाँ पे आप अपना अफिलिएट लिंक डाल सकते हैं। इसके अंदर आपको क्या करना है कि यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जो भी एफिलिएट का लिंक होगा यहाँ पे डाल देना है। और यहाँ पे इसके अंदर जो भी चीज़ें चेंज करना हुआ, मान लीजिए कि यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे अगर आपके पास कोई इमेज एडवर्टाइजमेंट है तो उसे लगाने के लिए दोस्त आपको सिर्फ इमेज चेंज कर देना है। अगर मान लीजिए कि आपके पास कोई एडसेंस का ऐड है, कोई भी कोड है आपके पास, उस कोड को आप डाल के अपना ऐड शो कराना चाहते हैं, तो उसके लिए दोस्त आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे इसको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद दोस्त आपको क्या करना है कि अगर यहीं पे आप अगर ऐड शो कराना चाहते हैं या कहीं पे भी कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे सेक्शन उठा कर रख दीजिए। जहाँ पे भी आप ऐड शो कराना चाहते हैं वहाँ पे सेक्शन उठा कर रख दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे प्लस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको HTML search कर लेना है। तो यहाँ पे HTML box को उठा के यहाँ पे रख देना है। अब आपका जो भी HTML के फॉर्मेट में कोड है, एडसेंस का कोड है या किसी अदर एड नेटवर्क का कोड है, तो आप यहाँ पे डाल दीजिए, वहाँ पे आपका एड शो होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी कैटेगरी का यहाँ पे दिया गया है तो सारे कैटेगरी को आप एडिट कर पाएंगे। सिर्फ एडिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोई नया सेक्शन को ऐड करना है तो उसे भी कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रिड ले लीजिए, चाहे जो भी सेक्शन आप लेना चाहते हैं। मान लीजिए कि इसी को हम ले लेते हैं, यहाँ पे मैंने ले लिया और यहाँ पे प्लस पे किया क्लिक और यहाँ पे हम पोस्ट सर्च कर लेंगे। यहाँ पे जो भी आप चाहते हैं उसे आप ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए कि हम पोस्ट को उठा के यहाँ पे मैंने रख दिया। अब यहाँ पे मेरा जो पोस्ट है यहाँ पे शो होना शुरू हो गया। तो दोस्त आप इस तरह से इसको एडिट कर सकते हैं और यहाँ पे अपडेट पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्त आप इस तरह से अपने पूरे वेबसाइट के जो भी डिजाइनिंग है उसके अंदर आप चेंजेस कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के बाद दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पे अपडेट कर देना है और यहाँ पे 3 लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे व्यू पेज पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं जो भी आप एडिट किए होंगे वो यहाँ पे चेंज हो गया होगा। तो दोस्त आप इस तरह से अपने होम पेज को डिजाइन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। और साथ में दोस्त मान लीजिए कि आपका ये जो हेडर है इसके अंदर कोई चेंजेस करना है, तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करेंगे कि यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक कर दीजिए। कस्टमाइज पे क्लिक करने के बाद दोस्त आपको क्या करना है कि यहाँ पर लोगो पे क्लिक करना है, क्योंकि वहाँ से हम लोगों ने जो लोगो को यहाँ पे सेट किया था शायद अपडेट नहीं हो पाया। तो दोस्त हम लोग फिर से एक बार लोगो पे क्लिक करके चेक कर लेंगे। यहाँ पे हम लोगो पे क्लिक करने के बाद दोस्त आप यहाँ पे देखेंगे कि डिफॉल्ट जो लोगो है तो यहाँ पे सारे लोगो यहाँ पे अपडेटेड है। और यहाँ पे मान लीजिए कि मोबाइल वाला जो लोगो है यहाँ पे आप इसको अपडेट कर लीजिएगा, जो भी लोगो है आप उसको अपडेट कर लीजिए। और अपडेट करने के बाद दोस्त आपका जब सारा काम हो जाता है दोस्त आप इसको पब्लिश कर लीजिए और यहाँ से बैक हो जाइए। बैक होने के बाद दोस्त और मान लीजिए कि इसके हेडर के अंदर कोई चेंजेस करना है तो आप हेडर पे क्लिक कीजिए और इसका स्टाइल दोस्त मैं आपको पहले ही बता दिया था कैसे चेंज होगा, तो आप उस तरह से कर सकते हैं। और यहाँ पे साइड साइड बार आ जाता है, साइड बार के अंदर कोई चेंजेस करना है तो उसे भी कर सकते हैं। थीम डिजाइन के अंदर कोई चेंजेस करना है उसे भी कर सकते हैं। और यहाँ पे फुटर का ऑप्शन आता है, तो फुटर के अंदर कोई चीज़ को इनेबल डिसेबल करना है तो आप उसे कर सकते हैं। और साथ में दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे कॉपीराइट सेक्शन आता है, जो भी आता है। तो दोस्त आप अपने तरीके से होम पेज का जो भी हेडर है, फुटर है, उसे आप डिज़ाइन कर पाएंगे। और डिज़ाइन करने के बाद दोस्त आप इसको बाहर आ जाइए और आप यहाँ पे किसी एक पोस्ट को ओपन करेंगे। मान लीजिए कि मैं इसी पोस्ट को ओपन करता हूँ। यहाँ पे पोस्ट ओपन करने के बाद दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे जो भी चेंजेस आप करेंगे यहाँ पे सारे चेंजेस यहाँ पे दिखेगा। और यहाँ पे जो भी आप पोस्ट डालेंगे कुछ इस तरह से शो होगा। तो यहाँ पे अपना एफिलिएट लिंक डालेंगे और यहाँ से कोई भी यूजर इस पर क्लिक करके बाय करेगा तो उस पर आपको कमीशन मिलता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से अपना जो डिजाइन था यहाँ पे प्रॉपर आ चुका है। तो दोस्त आप इस तरह से अपने लिए बहुत ही बेहतरीन गैजेट्स रिव्यू न्यूज साइट बना सकते हैं। और साथ में दोस्त अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो दोस्त आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में प्यारा सा कमेंट कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियो बनाने में हमें मोटिवेशन मिलता रहे। अगर दोस्त आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्त आपको क्या करना है कि आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और साथ में नोटिफिकेशन वाला जो आइकन है उस पर भी क्लिक कर देना है। और टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल दोनों को ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होता है उस पर सबसे पहले मैं डालता हूँ, ताकि आपको लेटेस्ट जो भी न्यूज़ हो वो पता चल सके। तो चलिए दोस्त फिर मिलेंगे वीडियो में, तब तक जय हिंद।